क्या हम ACL की इंजरी बिना सर्जरी के ठीक कर सकते हैं? मैं हृदयेश कुमार, फिजियोथेरेपिस्ट। आज हम बात करेंगे क्या हम ACL की इंजरी बिना सर्जरी के ठीक कर सकते हैं और किस किस कंडीशन में, किन कंडीशन में हमें सर्जरी करानी चाहिए और किस कंडीशन में हम बिना सर्जरी के फिजिकल थेरेपी से, Physiotherapy से अपनी इंजरी को ठीक कर सकते हैं। तो पहले हम बात करेंगे कि ACL होता क्या है। ये हमारा नी जॉइंट है, कुछ इस तरह से दिखता है। ये थाई बोन है और ये नीचे वाली बोन है, टिबिया, ठीक है। इसको फीमर बोलते हैं, इसको टिबिया बोलते हैं। तो इसके बीच में ये जो स्ट्रक्चर होता है ये ACL होता है। ये हमारे अपर थाई बोन को और नीचे वाले बोन को जोड़ के रखती है। अनदर वे मैं आपको समझाता हूँ, इस तरह से होता है। सपोज ये हमारा नी जॉइंट है और ये कैसे काम करता है, हमारे बोन को ये आगे जाने से रोकता है, जोड़ के रखता है दोनों जॉइंट को, आगे जाने से रोकता है। इसका ये काम है ताकि हमारा बोन ज़्यादा आगे ना जाए during activity like jumping, jogging या फिर कोई भी स्पोर्ट एक्टिविटी में। और अगर इसका पार्शियल टीयर है, बहुत ये किसी भी इंजरी में या फिर कैसे ये टूट गया है ड्यूरिंग जंपिंग या किसी भी स्पोर्ट एक्टिविटी में, तो इसमें होता क्या है, सी अगर इसमें पार्शियल टीयर है या फिर स्प्रेन है, आप कुछ भी एक्टिविटी करते हैं तो आपको ऐसा फील होता है कि आपका घुटना आगे निकल जाएगा, आगे की तरफ सबलक्टेट हो रहा है और पेन आता है एक्टिविटीज़ में। पार्शियल टीयर में हम Physiotherapy से और इमोबिलाइजिंग से इसको ठीक कर सकते हैं और कुछ अदर ऑप्शंस भी हैं जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अगर आपका पार्शियल टीयर है तो इसमें फर्स्ट थ्री टू सिक्स वीक का इमोबिलाइजर लगाना होता है। इमोबिलाइजर हम लेग को एक ही पोजीशन में फिक्स कर देते हैं, एक ब्रेस, नी ब्रेस देते हैं पेशेंट को, नी ब्रेस लगा देते हैं ताकि जो आपकी इंजरी है, जो आपका ligament टूट गया है वो हील कर जाए, जुड़ जाए। और इसमें भी हमें बहुत सारी बातों का ध्यान रखना होता है। इमोबिलाइजिंग में जब आप लेग मूवमेंट नहीं कर रहे हैं तो उसमें आपको कुछ Exercises करनी होती हैं जो फिजिकल थेरेपिस्ट आपके आपको बताएंगे, ताकि जब आप इमोबिलाइजर हटाएं तो आपकी मसल्स ज़्यादा कमज़ोर ना हो और आपको चलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो। और सेकंड थिंग, कब आपको सर्जरी करानी की ज़रूरत होती है? अगर आपका ligament सपोज पूरा टूट गया है, ये है नी जॉइंट, अगर आपका ligament पूरा टूट गया है, कंप्लीट टीयर है आपके एमआरआई में या आपके सर्जन ऑर्थोपेडिक आपको बता रहे हैं कि आपका कंप्लीट टीयर है, तो आपका घुटना कई बारी बहुत ज़्यादा सबलक्टेट करता है, आगे की तरफ निकल जाता है और इसमें आपके पैर में स्वेलिंग भी आ जाती है और बहुत ज़्यादा पेन रहता है। तो इस केस में आपको सर्जरी ही एक ऑप्शन है। अगर आपको कोई बोलता है कि बिना सर्जरी के ठीक हो जाएगा तो ये इम्पॉसिबल है, ऐसा नहीं होता।
इसके लिए आपको अपने सर्जन से मिलना ही पड़ेगा और सर्जरी ही करानी पड़ेगी। और इसके बारे में हम क्या क्या Exercises होती हैं उसमें उसमें डिटेल में बात करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। और अगर पार्शियल टीयर है तो कुछ सर्जन आपको ऑफर करते हैं कि अगर आप कुछ इंजेक्शन्स आ गए हैं मार्केट में, कुछ इंजेक्शन हैं लाइक पीआरपी विद प्रोलोथेरेपी, अगर ये कराते हैं तो इसमें आपको हीलिंग आपकी फास्ट हो जाती है। अगर आपके ligament में स्प्रेन है या फिर पार्शियल टीयर है तो फास्ट हीलिंग होती है। बट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है physical therapy, physiotherapy. Physiotherapy exercises बहुत ज़रूरी हैं। इन इमोबिलाइज़र आपने नी में ब्रेस लगा हुआ है, इन पार्शियल टीयर और in sprain, even in complete tear. अगर आपका कंप्लीट टीयर है, सर्जरी हुई है, सर्जरी के बाद कंप्लीट आपको थ्री टू सिक्स वीक का फिजिकल थेरेपी का प्रोटोकॉल रहता है जो आपको फॉलो करना होता है, जिससे कि आप अपने एक्टिविटीज़ में दोबारा वापस आ सकते हैं जल्दी प्रॉपरली और अपने स्पोर्ट एक्टिविटी में। इसके बारे में हम अपने नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि हमें क्या क्या Exercises करने चाहिए जब हमारा पार्शियल टीयर है और कंप्लीट टीयर है, सर्जरी के बाद, या फिर हमें क्या क्या किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। धन्यवाद।